Raksha ji, मैंने आपकी वीडियो देखी थी जिसमें आपने बताया कि टीसा टे, टेक क्वीन का जो चैनल है जिसके ओनर आशा मलिक हैं आशा मलिक है जिसके बारे में आपने बताया है मुझे सुनकर कसम से बहुत ज़्यादा दुख हुआ। जो एक यूट्यूब है वर है वो हमा अब हमारे बीच में नहीं रही है। उनका मर्डर हो गया है। वो भी किसने किया? उसके पति ने किया है जिन्होंने लव मैरिज की थी। पति के साथ जब दो बच्चे हो गए थे जब उनको पता चला कि उसका पति पहले से ही शादीशुदा है। गुस्सा तो आएगा, ज़ाहिर सी बात है गुस्सा तो आएगा। एक तो उसने लव मैरिज की थी, दूसरा उसने अपनी पत्नी को उसको उससे झूठ भी बोलना था कि वो पहले से शादीशुदा है शादीशुदा है। उसने अपनी शादी के बारे में टी आशा मलिक को नहीं बताया था तो गुस्सा तो आएगा। और उसके पति ने उसको मायके में से लेके आने की बजाय उसने बताऊँ क्या किया? उसको तो ज़्यादा सहम नहीं तो उसने तो तीसरी शादी भी करनी और तीसरी शादी भी करनी। और जब आशा मलिक को पता चला ना तो फिर अपने मायके में से अपने पापा के साथ में वो अपने ससुराल में आई। अब ज़ाहिर सी बात है, अब जब जिस पत्नी को पता चलेगा कि उसके आदमी की पहले से एक बीवी है और दूसरी भी है, वो खुद है और तीसरी भी नहीं आया तो ज़ाहिर सी बात है फिर लड़ाई झगड़ा तो होनी है, कहा सुनी तो होनी है। होनी है क्योंकि एक आदमी की साइज़ ज़्यादा बढ़ रही बढ़ रही थी ना तो इसलिए तो लड़ाई झगड़ा हो नहीं है। तो क्या करे फिर उस आद, उस आदमी ने क्या करा गुस्से में आकर अपनी पत्नी के सर पर डंडा मार दिया और वहीं उनका मर्डर हो गया। आशा मलिक के कि सर पे डंडा मार दिया वहीं उनका मर्डर हो गया और वह वहीं मर गई। सही बताऊँ रक्षा जी मर्डर था। उसके पति को यह तो पता था यह मेरी बीवी है। मुँह पर भी तो थप्पड़ मार सकता था सर पर डंडा मारने की क्या ज़रूरत थी? उसको यह नहीं पता कि सर पर डंडा मारने से क्या होगा होगा। बच्चों के बारे में भी नहीं सोचा उसने उसने वो कमा रही थी यूट्यूब पर काम कर रही थी उसका चैनल भी धीरे धीरे ग्रो कर रहा था मेहनत कर रही थी वो अपने पति से कुछ नहीं मांग रही थी ना फिर तो उसने उसके सर पे डंडा क्यों मारा? कर्म तो उसके पति ने किए किए थे गलत तो उसके पति ने किया। पहली पत्नी के होते हुए उसने दूसरी शादी की और दूसरी तो की तो की और तीसरी भी कर ली।
मज़े तो उसके पति ने लिए तो सज़ा आशा मलिक को क्यों? सज़ा इसके पति को ज़रूर मिलनी चाहिए। ऐसे इंसानों को तो कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी ही चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको यही चीज़ अपनी वीडियो के माध्यम से बताना चाहती हूँ कि समाज में यह चीज़ बहुत ज़्यादा हो रही है। आदमी लोग दो दो तीन तीन चार चार बीवियाँ रख रहे हैं। हमारे समाज में इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी दे रहा है। समाज में से इस तरह की गंदगी साफ करने में मेरा साथ दे। इस पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाओ और शेयर करें। यदि आप एक यूट्यूबर हो तो आप ज़रूर एक वीडियो ज़रूर बनाएं। इसके पति को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया में बड़ी ताकत है। इसको सज़ा मिलनी चाहिए, ज़रूर से ज़रूर मिलनी चाहिए। इसके पति को ज़रूर से ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए। आप सभी एक वीडियो ज़रूर बनाओ, आओ बनाओ, आए हम सभी मिलकर समाज में से इस प्रकार की गंदगी को साफ करें। और डिप्रेशन में मैं लिंक दे दूंगी, इस वीडियो को भी आप ज़रूर से ज़रूर देखना। फ्रेंड्स, इस प्रकार की गंदगी को अपनी समाज से साफ करें और इस पर ज़रूर से ज़रूर वीडियो बना-, बनाएं। इस आदमी को ज़रूर से ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए। यदि इसको सज़ा मिल गई ना तो सही बताऊं तो हमारे समाज में से ना फिफ्टी परसेंट गंदगी ना ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि एक आदमी को देखकर दूसरा आदमी सीखता है। अगर इसको सज़ा मिल गई ना तो काफ़ी जितने भी लोग होंगे जिस तरह की हरकत करने की सोच रहे हैं, जो कर रहे हैं, जिन्होंने रख रखी है, वो भी दस बार सोचेंगे कि भाई उसके साथ में ऐसा हुआ था तो हम ऐसे काम नहीं करो, पीछे हो जाएंगे। तो इस इंसान को तो सज़ा मिलनी ही चाहिए, ऐसे इंसानों को। अगर इसको सज़ा मिल गई ना तो आधी से ज़्यादा गंदगी ख़त्म हो जाएगी, यानी कि फिफ्टी परसेंट तो ख़त्म हो ही जाएगी, ज़्यादा तो नहीं बोल सकती, फिफ्टी परसेंट तो ख़त्म हो ही जाएगी। ऐसे इंसानों को तो सर-, सज़ा ज़रूर से ज़रूर मिल-, मिलनी चाहिए, जो शादी जैसे पवित्र रिश्तों का मजाक बना रहे ये लोग। इन्होंने तो लड़कियों को पता नहीं क्या समझ रखा है, यही समझ नहीं आती है मेरे को कि एक नहीं तो दूसरी, दूसरी नहीं तो तीसरी, तीन तीन लुगाइयाँ रख रहे हैं। और हमारा समाज जो इसको बढ़ोतरी दे रहा है, इतनी ज़्यादा बढ़ोतरी दे रहा है, और उस समाज में वह रह भी रहा है और समाज वाले उसको इज्जत भी दे रहे हैं। फ्रेंड्स सही बताऊँ, हम सब मिलकर अगर इस पर एक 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 वीडियो बनाएंगे ना तो ये गंदगी आधे से ज़्यादा साफ़ होएगी। एक इंसान को सज़ा मिल गई ना तो दस इंसानों को भी लगेगा कि भाई उसके साथ में ऐसा हुआ था, इसलिए इस पर हम इस तरह से हम दो दो तीन तीन लुगाइयाँ ना करें, एक में ही संतुष्ट हो जाए वही। उसको भी सोचेगा कुछ करने से पहले कि इस तरह से नहीं करना है। इसलिए इस बढ़ोतरी जो समाज में हो रही है ना इस तरह से गंदगी की, उसको ख़त्म करने की कोशिश करो। आज तुमको सबों को भगवान ने एक मौका दिया है, यदि आप यूट्यूबर हो ना तो ज़रूर से ज़रूर इसके ऊपर एक वीडियो बनाओ।
एक अच्छा काम कर दो। सही बताऊँ तो इस तरह की जो गंदगी है ना ये समाज में अभी अभी तो थोड़ी है, अभी आने वाले समय में तो शायद बहुत ज़्यादा हो जाएगी। लग रहा है कि आने वाले समय में दस बारह साल में तो हर घर में सबों की दो दो बीवियाँ ही होंगी। फ्रेंड्स प्लीज़ आप इसके ऊपर ज़रूर से ज़रूर वीडियो बनाना, इस आदमी को जो ज़रूर से ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए। Bye bye friends.